नवस्कार दोस्तों मैं रानू स्वगत करता हूँ आप सभी का हमारे और आपके सी यूटूब चैनल स्मार्ट टेक में दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी मैं आज आप सभी के लिए बहतरी इन वीडियो लेकर रहे हूँ दोस्तों जैसे कि वीडियो का थमनिल देखका तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो चुका हुगा कि आज का वीडियो किस टॉपिक पर है दोस्तों आज का वीडियो इंडिया में जितने भी दुकानदार है सभी के लिए आपको पता होगा कि यहाँ पर इंडिया में सबसे ज्यादा आज कल पैसों की लेन देने के लिए UPI का इस्तमाल किया जाने लगा है अब ऐसे में दुकानदारों की टेंसन बढ़ गई है क्योंकि यहाँ पर देखे अगर आप UPI की थूरू पैसा लेते हो तो यहाँ पर आपको डर होता है कि यहाँ पर अगर मेरी limit saving account यहाँ पर current account में जैसे कि saving में 10 लाग और current में 20 लाग अगर इस limit से ज़्यादा अगर एक साल में लेन दिन हो जाता है तो ऐसे में आपको income tax की तरफ से notice आ सकता है तो ऐसे में दुकानदारों को लगता है कि भाई यहाँ पर मैं UPI से payment नहीं ले सकता तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी का solution बताने वाला हूँ कि आपको UPI से payment लेनी चाहिए या फिर नहीं अगर लेनी चाहिए तो इसका सही तरीका क्या है और अगर नहीं लेनी चाहिए तो क्यों नहीं लेनी चाहिए तो इसलिए वीडियो साथ अंतितक बने रहीगा साथी साथ चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी जरूर सबिस्क्राइब कीजएगा आज की इस वीडियो में मैं आपके सभी सवालों को जवाब देने बाला हूँ UPI payments से related तो वीडियो साथ अंतितक बने रहीगा दूस्तो सबसे पहले तो बात करते हैं यहाँ पर UPI payments लेन देन के लिए दुकानदारों को options क्या क्या मिलते हैं देखिए options आपको दो ही तरीके के मिलते हैं पहला तो आपने देखा होगे market में कई तरह के ऐसे service provider होते हैं जो कि आपके दुकान पर एक QR code यानि की बार कोड लगा कर चले जाते हैं और आप से बोलते हैं कि सर जितनी भी लोग आपके अकाउंट में पैसा डालना चाहते हैं वो लोग आपके अकाउंट में phone पे, google पे, ptm के थुरू इस बार कोड को scan करेंगे और आपके अकाउंट में next day पैसा deposit हो जाएगा ठीक न और दूसरा option आपके पास होता है कि यहां पर आप डाडेक्ट अपने google पे, ptm या फोन पे का mobile नंबर देजी बहां पर वो mobile नंबर टाइप करेंगे और UPI की थुरू पेमेंट आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे लेकिन यहां पर इन दोनों में इतना वड़ा different की होता है दोस्तों यहां पर different के साथ साथ कई ऐसी changes भी होते हैं जिनको आपको समझना जरूरी है अगर दुकानदार QR code की थुरू payment लेता है तो उसका payment एक दिन बाद उसकी account में settled होता है और अगर दुकानदार यहां पर direct mobile number की थुरू payment अपने account में लेता है तो तुरंत उसके account में settled हो जाता है ठीके ना लेकिन देखिए यहां पर डर क्या होता है कि माल लिजी मैं एक दुकानदार हूँ और मुझे एक payment लेनी है customer से तो यहां पर माल लिजी मैंने अपना UPI number दे दी है phone पे Google पे या फर Paytm का तो customer यहां पर लगातार अगर उसी process से मेरे account में पैसे डालेंगे तो मुझे पैसा तो instant पहुच जागा एक benefit है लेकिन यहां पर सबसे बड़ा यहां पर नुक्सान क्या है उस चीज को समझे देखे अगर आप QR के थुरू ले तो अपना पैसा आप दुकानदारों customer का पैसा QR code के थुरू ले तो इसमें नुक्सान यह है कि आपका पैसा एक दिन बाद settled होता है आपके account में आता है लेकिन यहां पर फायदा बहुत बड़ा है दोस्तों यहां पर इस चीज को आप को यूटूब पर कोई भी नहीं बताएगा फायदा यह है कि यहां पर दोस्तों आप यहां पर जितना भी payment यहां पर QR code के थुरू लेते हो अपने customer से तो वो payment आपका sale payment कहलाएगा मतलब कि आपने किसी product को sale किया और customer से पैसा लिया तो वो sales में चला जाएगा जब भी आप ITR file करवाओ को किसी भी CA बगरा से तो CA बुलेगा कि आपका sale अलग होगा और income अलग होगी अगर आप UPI payments के थुरू direct पैसा लेते हो तो उसे income मानी जाएगी उसे income मानी जाएगी margin wage commission नहीं माना जाएगा ना ही sale मानी जाएगी और अगर आप QR code के थुरू पैसा लेते हो तो उसे sale मानी जाएगी अब ऐसी condition नहीं अगर आप sale करते हो तो यहाँ पर आपका margin base ही मानी जाएगी लेकिन उसकी opposite अगर UPI payments के थुरू पैसा लेते हो 100 पैसा अपने customer से तो यहाँ पर 100 के 100 पैसा आपकी income मानी जाएगी क्योंकि वो direct पैसा आपके account में आया है अब यहाँ पर दोस्तों CDC सरल भासा में बोला जाते हो दुकानदारों को क्या इस्तमाल करना चाहिए QR code या फिर UPI तो यहाँ पर मैं सभी दुकानदारों से request करूंगा कि यहाँ पर अगर आप legal तरीके से दुकानदारी करना चाहते हो तो यहाँ पर किसी भी company का QR code ही इस्तमाल करे ताकि customer आपको बिना mobile number पूछे बिना mobile number जाने आपके account में पैसा भी transfer कर सके और आपने यहाँ पर जो भी product या फिर जो भी service दी अपने customer को उस service के दौरान आने बाले पैसे को sales में ही गिना जाए ठीक ना sales में ही गिना जाए और उसका margin based commission ही माना जाए तो यहाँ पर आप income tax फाइल करते हो या पर कल की दिन आपको notice भी आ जाता है तो यहाँ पर आप income tax रेटन फाइल करते वक्त दिखा सकते हो या पर उन्हें जवाब दे सकते हो कि sir यह मेरा बार कोड की थुरू पैसा आया है और यहाँ पर जितना भी पैसा आया है वो पर कुछ नहीं गएगा और government को एक कोई अधिकार भी नहीं है कि आपके उपर कोई claim कर सके ठीक है और यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको पता है यहाँ पर नुक्सान क्या होता है कि यहाँ पर एक दिन बाद आपके account में पैसा आता है लेकिन यहाँ पर जो एक दिन बाद पै पे पे टीम या पर गूगल पे के आपने जितनी भी दुकान पर बार कोट बगएरा देखे होंगे तो भाई इनका कमाई का सोच क्या है यह तो आपको फ्री में बार कोट देकर चले जाते हैं तो यहाँ पर होता क्या है जो 24 घंटे तक amount जितनी भी दुकान दर का एक फोन कर देती हैं safely securely यहाँ पर ऐसा नहीं होता है कि यहाँ पर कंपणिया आपका पैसा खा कर भाग जाएंगे देखिए बार कोड लगाने के लिए यहाँ पर आरवी इसे एक्रूबल लेना होता है तो इसलिए अगर कोई भी कंपणिय बीच में आपका पैसा लेकर भागती है त भाइलाप रोपैता की धन रासी RBI की तरफ से बापस आपको की जाएगी तो एसमें आपके लिए सेव एंड सिक्योर होने वाली है QR कोड द्वारा की गई पेमिंट तो इसलिए आप QR कोड का स्तमाल करें तो दोस्तों क्या सा लगाए आज को वीडियो अगर वीडियो झाल